I used to be so happy but without you here I feel so low I want you as you left but I can never seem to let you go Hey what's up guys this is Kokshi here and once again welcome to my channel दोस्तो आज का वीडियो में मैं साव मी में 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 का गेमिंग रिव्यू और अन्टू बेंच्माक टेस्ट करूँगा and Redmi Note 4 के साथ भी बेंच्माक कंपरिशन करूँगा तो चलिए देखते हैं मी में में हाई एंट गेम में कैसा पार्फोमेंस हिनता है तो दोस्तो वीडियो शुग करने के पहले आपको एक बार बता वेता हूँ साव मी में मेंस 2 पावर्ड़ पावर्ड़ पावर्ड़गन 625 ओक्ताकूल प्रोसेसर विड अडरेनो 506 DPU और 4GB डाम और 64GB इंटरनेल मेमोरी और मेरा पास Redmi Note 4 भी है और मैं दोनों में ही Antutu Benchmark टेस्ट किया हूँ हाला कि मेरे Redmi Note 4 3GB वाला वेरियंट है और दोस्तो और एक बात यहां पे दोनों फोन में ही Benchmark टेस्ट करने में मोर देन 5 मिनिट्स से भी ज्यादा टेम लगा है तो मैं आपको थोड़ा सा फ़र्ष्ट परवाट करके दिखाऊंगा आधरली से आपको बोर्रिंग लाएगा तो चलिए सबसे पहले यहां पर देखते हैं Antutu Benchmark टेस्ट में क्या रिजल निकल के आता है तो दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख सेकते हैं यहां पर Mi Max 2 का Antutu Benchmark को निकल के आया है 61,930 और यहां पर रेट भी नोट 4 थोड़ा सा स्लो है साइद 3GB RAM के लिए और हाँ अभी फाइनली रेट भी नोट 4 में भी स्कोर निकल के आ गया है और यह है 58,744 तो दोनों में ज़्यादा डिफरेंस टेकर को नहीं मिलता है तो जो भी है यह तो था से Antutu Benchmark अभी मैं यहाँ पर सबसे पहले Mi Max 2 का Current Temperature आपको दिखाएता हूँ तो दोस्तो जैसी के आप यहाँ पर देख सकते है यहाँ पर यहाँ अभी Mi Max 2 का Current Temperature है 35 degree Celsius तो चलिए मैं अभी कुछ High End Graphic वाला गेम लाइक Asphalt Extreme, Modern Combat 5 और Most Common Game तो यहाँ पर देखता हूँ तो चलिए देखता है Mi Max 2 में कितना अच्छा पार्फोमेंस मिलता है और कोई हीटिंग इसू आता है या नहीं तो दोस्तो मैं यहाँ पर अभी Asphalt Extreme गेम को स्टार्ट कर दिया हूँ और मैं Already Best possible High End Graphic सेटिंग करके रखाओ तो दोस्तो जैसे कि आप यहाँ पर देखा है Asphalt Extreme गेम बहुत ही अच्छा से स्मूथली प्ले हो गया है कोई भी फ्रेम डॉप या लैक टिक्टर को नहीं मिला था और यह दोस्तों मैं यहाँ पर अभी Most Common गेम साब वेसा पर स्खेलना सुरू कर दिया हूँ यहाँ अगे प्लेड़ से प्लेड़ी मुच गयाँ गयाईस नो फ्रेम रॉप्स नाउ एम प्लेंघ्माटे में प्लेंग मौरण दाप आईब्स नाव नाव श्मीख से जाधि लिएंड ग्रीज नयंगेंद आज असके प्लेंदिग गयाँ लिए ने यहाँ ने फ्रीज ब तो देखता है यह गेम कितना अच्छा से कितना स्मूथली चलता है मीमेक्स 2 में अच्छा बिना कोई लाग से बिना कोई फ्रेम डॉप से बहुत ही अच्छा से स्मूथली यह गेम चल गया है और दोस्तो रियली यहाँ पे मीमेक्स 2 में गेमिंग एक्सपिरियंस इस ओसम क्योंकि हीउज 6.44 इंच का फूल इजडी डिस्प्लेय स्टीरियो शाउंड के साथ अभी तक का मीरा एमराइट गेमिंग एक्सपिरियंस में जस्ट नेक्स लेविल है तो दोस्तो अभी मैं फाइनली तीन गेम खेल चुका हूँ मोर दन 45 मिनिट्स तो अभी चेक करते हैं अभी फोन का कारेंट टेंपरिचर क्या है तो दोस्तो यहाँ पे भी कारेंट टेंपरिचर है 43 डिग्री सलिश्यास तो हाँ दोस्तो यहाँ पे थोड़ा सा हीट आफ हुआ है बट हाद में आपको उतना ज्यादा हीट फिल नहीं होगा तो दोस्तो फाइनली बेस्ट अन रियल लाइट गेमिंग एक्सपरियेंस और मीमेक्स टू गेमिंग के लिए एक बहुत ही अच्छा डिवाइस हो सकता है तो आनफर्चेनली मीमेक्स टू उन लोगों के लिए नहीं है और अल्शवामसी और मीवाई 9 के बाद मीमेक्स टू में गेम और अच्छा से और स्मूथली चल पाएगा तो दोस्तो आसा करता हूँ यह वीडियो आपके लिए हिलफूर रहा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक किजिएगा शेयर किजिएगा और आप चाहे तो मैंने चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकता है तो चलिए दोस्तो मैं हूँ कोशिक और आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में तिल देन बी हापी और केप स्माइलिंग त्क्स अलोट पर वाचिंग